नमस्कार मैं हो यासमीन सुशान सिंग राजपूत की वो कौन सी अंसुनी कहानी है जो अभी तक दुनिया के सामने नहीं आ पाई इस बात की तहे तक जाने के लिए देश के कोने कोने से CBI जाज की मांग उठ रही थी देश की सबसे बड़ी अदालत ने फैसला सुनाते वे CBI जाज को मनजूरी दे दी है इस खबर को सुनने के बाद सुशान सिंग के परिवार ने उनके करोडों चहने वालों को आभार व्यक्त किया है उनका शुक्रियादा किया है इस लड़ाई में सुशान के परिवार का साथ देने के लिए जहां सुशान के परिवार ने सुप्रीम कोर्ट के फैसले को प्रजा तंत्र की ताकत से जुड़ा है ना सिफ उन्होंने सुशान के चहने वालों का बलकी मीडिया कर्मियों और खास तोर पर बिहार के मुख्य मंतरी नितिश कुमार का शुक्रियाद करते हुए कहा है कि जो बाधित न्याय थी उसे उन्होंने गती दी है सुशान के परिवार ने अपनी बात रखते हुए आगे लिखा है कि अब जब देश की सबसे विश्वसनी इन्वस्टिगेटिंग एजनसी ने एक काम संभाल लिया है हमें पूरा विश्वास है कि दोशियों को उनके अपराद की सजा मिलेगी हमारा मानना है कि संस्थाओं में लोगों का विश्वास बना रहना चाहिए आज के घटना क्रम से प्रजातंत्र में हमारा विश्वास और भी मजबूत हुआ है देश से हमारा प्रेम अटूट है आज और भी दृड हुआ है आप देख सकते हैं कि सुशान्त की परिवार ने सुप्रीम कोर्ट फैसले के हवाले से लोगों को भरोसा दिलाया है कि जिन्होंने ये अपराद किया है उन्हें इसकी सजा मिलेगी जानकारी के लिए बता दे कि देश की सबसे बड़ी अदालत के फैसले के बाद अब CBI की स्पेशल इंवेस्टिगेशन टीम मुंबई जाने वाली है जिसके बाद केस से जुड़े सभी दस्तावेज फिर चाहे वो पोस्ट मॉटम रिपोर्ट हो फोरंसिक रिपोर्ट या सुशान की डायरी सभी चीजें मुंबई पुलिस CBI को हैंड ओवर करेंगी